नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है akele poultry vlog में। दोस्तों, मेरा फार्म का टोटल खर्चा है सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास रुपये मात्र। जी हाँ दोस्तों, मेरा फार्म का अभी मैं आपको टोटल दिखाऊंगा कि किस चीज़ का कितना हमें खर्च हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपको हम अपने फार्म का पूरा वीडियो भी दिखाएंगे कि हमने किस जगह पे कैसे यूज किया है और आपको किस तरह से यूज करना है ताकि आपका कॉस्ट बच सके। जी हाँ दोस्त, मेरे एक साथी का कमेंट था, उन्होंने पूछा था कि सर मैं एक हज़ार बेड का पोल्ट्री फार्म चलाता हूँ और मुझे दूसरा फार्म बनाना है, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो क्या हम लो कॉस्ट में पोल्ट्री फार्म बना सकते हैं? तो मैंने सोचा दोस्त कि क्यों ना अपना फार्म का एक वीडियो बना के आप लोगों को, आप लोगों तक शेयर करें, ताकि आप लोग भी को भी समझ में आ जाए कि आप कम बजट में पोल्ट्री फार्म कैसे बना सकते हैं। दोस्त, ये कोई बोलने वाली बात नहीं है, हम आपको पूरा फार्म का वीडियो भी दिखाएंगे, आपको हर एक चीज़ के बारे में भी बताएंगे कि हमने कहाँ पे कितना इन्वेस्ट किया है और किस तरह से बनाया है। और दोस्त, मेरा जो फार्म है कम खर्च में ही बना है और मजबूत भी है, आंधी तूफान में भी ये हिलता नहीं है दोस्त, ठीक है। हमारा फार्म का बनने में लगभग 2 साल से प्लस हो चुका है दोस्त। तो अभी हम बात करते हैं अपने फार्म की। इससे पहले दोस्त मैं कुछ नए जो फार्मर लोग हैं या फिर जो है सो जो लोग फार्म में आना चाहते हैं पोल्ट्री लाइन में, जो सोच रहे हैं कि हम पोल्ट्री फार्म बनाएं और पोल्ट्री फार्म बिजनेस शुरू करें, तो दोस्त उन लोगों से मैं कुछ कहना चाहता हूं कि अगर यदि आपके पास में बजट कम है या फिर आपके पास बजट है भी, तो आप अगर यदि पोल्ट्री लाइन में नए हैं और पहली बार आप पोल्ट्री फार्म खोलना चाह रहे हैं या पोल्ट्री बिजनेस में आना चाह रहे हैं, तो दोस्त प्लीज़ आप जो है सब ज़्यादा से ज़्यादा पैसा पोल्ट्री फार्म बनाने में इन्वेस्ट ना करें। आप पहले अपने आप को पोल्ट्री लाइन में लाइए, कम बजट में पोल्ट्री फार्म बनाइए और उसमें पहले छोटे लेवल पे आप शुरू कीजिए। आप देख लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या आप पोल्ट्री फार्म सही से चला सकते हैं या नहीं चला सकते हैं, क्या आप पोल्ट्री फार्म चलाने का आपके पास में उतना हौसला है। जी हाँ दोस्त, पोल्ट्री फार्म चलाना हर किसी के बस के बात नहीं है, इसमें बहुत हिम्मत और बहुत हौसले की ज़रूरत होती है। तो दोस्त अगर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ हमारा यही रिक्वेस्ट होगा कि आप छोटे लेवल पे और कम बजट में पोल्ट्री फार्म शुरू करें, ताकि आपको आने वाले समय में कोई परेशानी नहीं होगी। बहुत सारे लोग करते हैं दोस्त कि बैंक से बहुत सारा लोन ले लिया या फिर कहीं से भी महाजन से चार परसेंट पाँच परसेंट पे पैसे उठा लिए और पोल्ट्री फार्म में पैसा फंसा दिया। तो दोस्त आगे चल के क्या होता है कि अगर यदि वो वह दोस्त अगर यदि पोल्ट्री फार्म में सक्सेस नहीं हो पाता है तो फिर उसकी बर्बादी का ही दिन शुरू हो जाता है। जी हाँ दोस्त, ये हकीकत है, ऐसा होता भी है, तो आप ऐसा गलती ना करें। तो चलिए दोस्त, हम आपको दिखाते हैं अपने पोल्ट्री फार्म के बारे में, बताते हैं कि हमने कितना इन्वेस्ट किस चीज़ में किया है और मेरा कितना कॉस्ट क्या चीज़ का पड़ा है। तो दोस्त इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके हमारा हौसला ज़रूर बढ़ाएँ। दोस्तों देख सकते हैं, आपको हम दिखाने का कोशिश कर रहे हैं दोस्त।
हमने जो ये फार्म बनाया है, पहले हम अपने फार्म के बारे में थोड़ा सा बता दूं आप लोगों को। मेरा फार्म का चौड़ाई जो है दोस्त वो तेईस फीट है, तेईस फीट पूरा दीवार टू दीवार है और लंबाई सत्तर फीट है। जी हाँ दोस्त, लंबाई मेरा पूरा सत्तर फीट है और चौड़ाई इसका ट्वेंटी थ्री फीट है दीवार टू दीवार, और लंबाई में सेवेंटी फीट है जो दीवार टू दीवार है। जी हाँ दोस्त, आपको फार्म जो है सो दोस्त पूरब से पश्चिम दिशा में ही बनाना चाहिए और मेरा फार्म भी पूरब से पश्चिम दिशा की और ही है लंबाई इसका। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फार्म की जो चौड़ाई है आप ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस फीट तक ही ले जाएं और लंबाई आप चाहे डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ फीट जितना ले जा सकते हैं ले जा सकते हैं। इससे होगा दोस्त ये कि ज़्यादा चौड़ाई नहीं रहने के कारण आपके फार्म में गैस बहुत कम बनेगा और आपका बर्ड अच्छे से पल पाएगा। जी हाँ तो ज़्यादा चौड़ाई होने से वेंटिलेशन का प्रॉब्लम होता है, जिससे कि मुर्गी अच्छे से पल, मुर्गी को ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। तो दोस्तों चलिए हम अब बात करते हैं अपने बुक के बारे में। तो दोस्त जैसे देख सकते हैं हमारा जो ये पोल्ट्री फार्म है इसमें मैंने तेईस ट्रिप ट्वेंटी थ्री ट्रिप मिट्टी मोरम भरवाया हुआ है। जी हाँ दोस्त, मोरम भरवाया हुआ है, जिसका कॉस्ट मुझे पड़ा है डेढ़ सौ रुपये एक ट्रिप का। जी हाँ, जो ट्रैक्टर का ट्रॉली होता है उससे हमने भरवाया है जेसीबी से, तो उसमें जो है सो दोस्त डेढ़ सौ रुपये एक ट्रिप का पड़ा है। तो तेईस गुने डेढ़ सौ हमने इंटू किया है तो चौंतीस सौ पचास रुपये हुआ है। जी हाँ दोस्त, इसके बाद हमने मिट्टी मोरम मोरम डलवाने के बाद इसको हमने प्लेन करवा दिया। इसके बाद इसके ऊपर चिकनाई करने के लिए हमने मिट्टी डलवाया, जो कि हम तीन, तीन ट्रॉली लिया हुए हैं। तीन ट्रॉली वही रेट में डेढ़ सौ रुपये करके गिराया हुआ है मिट्टी, इसका साढ़े चार सौ हो गया। तो दोस्त इसका दोनों प्लस करेंगे तो उनचालीस सौ रुपया, मतलब तीन हज़ार नौ सौ रुपये कुल मेरा मिट्टी मोरम में खर्च हुआ है। तो दोस्त ये तो हो गई मिट्टी मोरम की बात। अब इसके आगे बात करते हैं कि ईंटें की। दोस्तों जैसे कि हम आपको दिखा दें कि हम अपने पोल्ट्री फार्म में लगभग इस तरह का पिलर दिए हैं, पंद्रह बाई पंद्रह का पिलर है, देख सकते हैं आप। साइड में साढ़े सात फीट है हाइट और बीच में लगभग दस साढ़े दस फीट का हाइट है। तो दोस्त इसके बाद ईंटें की बात करें तो आप देख सकते हैं कि हमने तीन हज़ार ईंटा ख़रीदा था और कुछ टुकड़ा ईंटा भी ख़रीदा था जो हमने ज़मीन में डाल दिया। जैसे कि दोस्त आपको साइड से जिस तरह से ये जो साइड मेरा बना हुआ है आप देख सकते हैं, इसके नीचे हमने टुकड़ा ईंटा डाल दिया। ये मेरा बहुत सस्ता पड़ा था इसलिए। तो दोस्त अगर यदि आप लो कॉस्ट में बनाना चाहते हो तो आपको हर तरह से कॉस्ट कटिंग करने का आइडिया होना चाहिए। तो हमने जो है सो नीचे दबाने के लिए इसमें टुकड़ा ईंटा का इस्तेमाल किया है, जो कि मुझे अच्छा खासा मिल गया था। तो दोस्त हमने बारह हज़ार रुपये का ईंटा ख़रीदा हुआ जो इस पिलर में चारों तरफ ऊँच किया है, और हमने जो ज़मीन के अंदर जो ईंटा डाला वो छः हज़ार का टुकड़ा ईंटा ख़रीदा हुआ है। तो दोस्त ये दोनों मिला के अठारह हज़ार का ईंटा लग गया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं उनचालीस सौ रुपये का मिट्टी भरवाया हुआ है। तो दोस्त अब बात करते हैं बांस की, जिसे हम लोग बांस कहते हैं, आप बम्बू भी कह, बम्बू भी बहुत सारे लोग बोलते हैं। तो दोस्त आपको हम एक चीज़ बताना चाहते हैं कि यहाँ पे आप जो देख सकते हैं इस बांस में और इस बांस में फ़र्क है। जी हाँ दोस्त, इस बांस में और इस बांस में फ़र्क है। ये जो बांस है, एक ये मजबूत वाला और हैवी वाला है, जिसको हम लोग आम भाषा में कटहा बांस बोलते हैं। और ये लो जो ये जो बांस है दोस्त, आप देख सकते हैं, इसको हम आम भाषा में ठेठिया भाषा सॉरी ठेठिया बांस बोलते हैं। जी हाँ दोस्त, इसकी मजबूती इसके अपेक्षा आधी होती है। तो दोस्त, हमने जो किया, हमने क्या किया है कि इसके ऊपर ज़्यादा लोड होता है, इसलिए हम यहाँ पे कटहा बांस का यूज किए हैं, मतलब जो मजबूत वाला जो बांस आता है उसको हमने इस्तेमाल किया है और इस तरह से हमने ठेठिया बांस का इस्तेमाल किया है। दोस्त, ऐसा करने का कारण ये है कि इसका जो कॉस्टली एक बम्बू का सॉरी एक बांस का हमें सौ रुपये पड़ता है और इसका जो कॉस्ट है एक बांस का हमें चालीस से पैंतालीस रुपये पड़ता है। इसलिए हमने फ्रेंड्स, इसीलिए हमने चारों तरफ साइड में नीचे नीचे तरफ हमने एक कन्हा बांस लगाया हुआ है जो मजबूत वाला बांस है, और बीच में भी हम लोग दो बांस दिए हैं, डबल करके हम कटहा बांस का यूज किए हुए हैं जो मजबूत वाला बांस है। बाकी बात आप इस तरह का जितना भी आप देख रहे हैं हमने यूज किया हुआ है जितना भी बांस, वो सारा ठेठिया बांस है जो नॉर्मल वाला है। तो दोस्त ये तो हो गई, हमने ऊपर का स्ट्रक्चर हमने आपको दिखा दिया कि हमने किस तरह से फिक्स करके रखा हुआ। आप देख सकते हैं इधर भी ये कटहा बांस ही है जो मजबूत वाला बांस है। जी हाँ दोस्त, आप देख सकते हैं इधर भी ये मजबूत वाला बांस है और इसमें देख सकते हैं वही ठेठिया बांस है जो पतला वाला बांस है। तो दोस्तों ये हो गई कटहा बांस के बारे में। तो हमने जो बांस का जो लागत मुझे आया था दोस्तों, तो हम बता दें आपको कि हमने ये जो बांस है ये मेरे घर पे नहीं था, इसको हमने ख़रीदा हुआ है। लगभग छः सौ रुपये में छः बांस हमने ख़रीदा था सौ रुपये करके। तो छः बांस में ही मेरा लगभग कंप्लीट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, तो बीच में जो है सो बीच में भी कंप्लीट हो गया और साइड में भी कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं इस बांस की। तो दोस्तों ये वाला जो बांस है ये मेरा खुद के घर पे है और हमने खुद की ही लगाया हुआ है घर पे ही, घर का बांस सॉरी फ्रेंड्स, और मेरा जो फ्रे मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं कि उस साइड में मेरा जो है सो बांस है, वहाँ से हमने कटिंग करके लाया हुआ है और यहाँ पे इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों मेरा खुद का होने के कारण से मुझे इसमें पैसा नहीं लगा है। और दोस्त एक चीज़ और बता दूं, इसमें जो बिचाली का यूज किया हुआ है देख सकते हैं आप, बिचाली का यूज किया हुआ है। बिचाली के बाद ऊपर से मैंने प्लास्टिक दिया हुआ है, फिर इसके ऊपर बिचाली दिया हुआ है ताकि नीचे से भी बिचाली और ऊपर से भी बिचाली, बीच में प्लास्टिक रहे ताकि पानी भी ना चुभे और बरसात में भी कोई परेशानी नहीं होती है और बिचाली होने के कारण से प्लास्टिक भी ख़राब जल्दी नहीं होता। तो दोस्त बिचाली भी मेरा घर का ही है और ये बांस का बम्बू ये जो पूरा लगा हुआ ये भी मेरा घर का ही है। ठीक है दोस्त, तो इसमें भी कुछ पैसे मेरे बच गए। अब आगे बात करते हैं जाली का। सॉरी दोस्त, इससे पहले हम आपको प्लास्टिक के बारे में थोड़ा सा बता दें कि आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक का जो मेरा खर्चा है वो बाईस सौ चालीस रुपये है। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चालीस रुपये के जी पड़ा था, आज से दो साल पहले का है ये। एक सौ चालीस रुपये के जी पड़ा था, सोलह के जी हमने प्लास्टिक इसमें लगाया हुआ है, तो बाईस सौ चालीस रुपया हमको पड़ा है। तो दोस्त आगे बात करते हैं जाली का। तो जाली हमने पाँच बंडल जाली ख़रीदा था उस समय, और उस समय हमको तीन हज़ार रुपये पीस करके एक बंडल पड़ा था, तो पाँच बंडल का हमको पंद्रह हज़ार रुपया हो गया। दोस्तों जाली का हम क्वालिटी आपको दिखाना चाहेंगे।
जैसे कि आप देख सकते हैं, सॉरी फ्रेंड्स, हम आपको दूसरे तरफ दिखाते हैं, इधर ज़्यादा रोशनी होने के कारण नहीं दिख रहा है। आप देख सकते हैं ये जाली का, दोस्तों ये बहुत ज़्यादा हैवी वाला नहीं है और बहुत ज़्यादा नॉर्मल भी नहीं है, ये मीडियम साइज़ का जाली है। ठीक है दोस्त, ये मीडियम साइज़ का जाली है और हमने जाली को जो फिक्स किया है, आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये जाली जो है हमने कैसे इसको अटैच किया। जी हाँ दोस्तों, ये ज़मीन से जो आया हुआ है, इसमें पाँच इंची का हमने दीवार दिया है ज़मीन के बाद से, और इसमें जो है सो हमने ढलाई करके इस जाली को फिक्स कर दिया है। देख सकते हैं दोस्तों, आज पूरा फार्म में इसी तरह का फिक्स है, ताकि ये कुत्ता या बिल्ली आसानी से इसे खींच ना सके या फिर कोई इसको आराम से तोड़ ना सके। ठीक है दोस्तों, आपको भी इसी तरह से जाम कर देना है, इसमें आपको ज़्यादा खर्चा नहीं आता है। दोस्त आगे बात करते हैं कांटी और तार की, जो भी हमने इसमें जो ठोकने के लिए हमने जो तार बांधने के लिए इस्तेमाल किया था और जो हमने कील का इस्तेमाल किया है उसके बारे में बात करें तो दोस्त उसका खर्चा मुझे छः सौ रुपये ही मात्र पड़ा है। और दोस्त इसमें कुछ सीमेंट का भी हमने यूज किया है, जैसे कि आपको हमने दिखाया कि इसमें जो है सो हमने जाली जो फिक्स करने के लिए हमने जो सीमेंट का इस्तेमाल किया है चारों तरफ देख सकते हैं आप, चारों तरफ हमने जो इस्तेमाल किया है इसमें मुझे लगभग तीन बैग पूरा सीमेंट लगा है दोस्त। तो आप देख सकते हैं उस समय मुझे तीन सौ तीस रुपये करके पड़ रहा था, जिसकी कीमत लगभग नौ सौ नब्बे रुपये आया है। तो दोस्त इसके बाद बात करते हैं मिस्त्री का। तो मिस्त्री का आप देख सकते हैं कि बारह दिन हमने मिस्त्री को लगाया है, पाँच सौ रुपये करके उसको हाजिरी देना पड़ता था एक दिन का, तो उसका छः हज़ार रुपया मिस्त्री का कॉस्ट हो गया। तो छः हज़ार रुपया हमने मिस्त्री का लागत है। इसके बाद दोस्तों इतना ही कुल खर्च है मेरा। देखिए आप, आपको यहाँ से दिखाएं लास्ट में मिस्त्री का खर्चा। बाकी बात दोस्तों अभी के हिसाब से अगर यदि आप पोल्ट्री फार्म बनाओगे तो आपको हम बता देते हैं कि जो सीमेंट हमने तीन सौ तीस रुपये में ख़रीदा था आज वो चार सौ दस रुपये का है, और जिस प्लास्टिक को हमने एक सौ चालीस रुपये के जी ख़रीदा था वो आज एक सौ सत्तर रुपये है। और दोस्त जिस बंडल जाली को हमने तीन हज़ार रुपये ख़रीदा था आज वो पैंतीस सौ रुपये बंडल मिल रहा है। तो दोस्त इसके हिसाब से आपका कुछ कॉस्ट बढ़ सकता है। और दोस्त बात करें ड्रिंकर फीडर की, तो इसका कॉस्ट इसमें नहीं है, इसलिए नहीं है दोस्तों कि आप ऑटोमेटिक यूज करेंगे, ऑटोमेटिक ड्रिंकर लगाएंगे या मैनुअल ड्रिंकर लगाएंगे या फिर आप निपल कप ड्रिंकर लगाएंगे या निपल ड्रिंकर लगाएंगे, वो आपके कॉस्ट के हिसाब से निर्भर करेगा। तो दोस्त हमारे फार्म पे जो है सो अभी मैनुअल ड्रिंकर ही है, इसके वजह से इसमें सबसे ज़्यादा कम कॉस्ट लगता है, क्योंकि इसमें पानी टंकी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप डायरेक्ट नल या चापाकल जो भी है आपके पास में सुविधा पानी का, उससे यूज कर सकते हो। और आप यदि ऑटोमेटिक लगाओगे तो उसमें कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा आएगा, इसलिए हमने पानी का इसमें कॉस्ट नहीं, पानी का जो बर्तन है या फिर फीडर है उसका कॉस्ट हमने इसमें ऐड नहीं किया है। तो दोस्त आपको अगर यदि आप ये सब पूरा कॉस्ट टोटल करेंगे तो आपका आएगा सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास रुपये मात्र। जी हाँ दोस्तों, अगर यदि आप चाहें तो आप देख सकते हैं, हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं, उनचालीस सौ रुपये का मिट्टी भरवाया है, अठारह हज़ार का ईंटा लगा है इसमें, और बांस का जो फ्रेंड्स छः सौ रुपया लगा है और एक सौ बीस रुपया हमने कटवाने का दिया है, सात सौ बीस रुपये बांस का खर्चा है और प्लास्टिक का खर्चा बाईस सौ चालीस रुपये है और जाली का तीन हज़ार रुपये करके पाँच बंडल का पंद्रह हज़ार रुपया है और कील और तार का छः सौ रुपये खर्च है और सीमेंट का हमने नौ सौ नब्बे रुपये खर्च है और मिस्त्री का बारह हज़ार, सॉरी फ्रेंड्स बारह दिन का पाँच सौ रुपये करके छः हज़ार रुपये खर्च है। तो दोस्तों इसमें एक चीज़ और बता दें, आप पूछेंगे कि लेबर का इसमें कॉस्ट नहीं है, तो दोस्त हम आपको बता दें कि हम पोल्ट्री आदमी हैं, मुर्गी पालने वाले हैं, तो अगर यदि अपना कॉस्ट बचाना है तो खुद मेहनत करना पड़ेगा, खुद खटना पड़ेगा। तो दोस्त हमने मिस्त्री के साथ खुद ही लेबर का काम किया है, इसलिए हमारा बजट और भी बचत है। अगर यदि दोस्त अगर यदि आप पूरी तरह से आप यदि लेबर में नहीं कर सकते हैं काम या फिर आपके पास समय नहीं है तो आप जो है सो इसमें आप ऐड कर सकते हैं। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं कि छः हज़ार रुपये मिस्त्री का कॉस्ट है, तो इसमें आपको डबल लेबर का ऐड करना पड़ेगा। दोस्त हमारे यहाँ तीन सौ रुपये करके लेबर का चल रहा है, तो उस हिसाब से आप दस हज़ार रुपया मान लीजिए कि आपका लेबर खर्च इसमें प्लस हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर यदि आप बिचाली आपके पास में भी नहीं है तो उसमें भी आप पाँच हज़ार रुपया प्लस कर लीजिए कि इसमें पाँच हज़ार रुपये फिर बिचाली खरीदने में आपको लग जाएगा। और दोस्त हमने जिस बांस का इसमें जिक्र किया था, इस बांस भी यदि आपके पास में ये बम्बू नहीं है तो इसका भी कॉस्ट आप पाँच हज़ार रुपये ऐड कर लीजिए, पाँच हज़ार में लगभग आपको इतना सारा बांस मिल जाएगा। तो दोस्त यही सब था हमारे इस फार्म का मैनेजमेंट और फार्म का कंस्ट्रक्शन का सारा चीज़। तो दोस्त उम्मीद है कि आपको मेरा पूरा फार्म समझ में आ गया होगा। आशा करते हैं कि आप इस तरह का फार्म बना सकते हैं। तो दोस्त आपको एक चीज़ और बता दें कि मेरा फार्म जो है सो अच्छा खासा मजबूत है, ऐसा नहीं है कि आंधी तूफान में कभी भी उड़ जाएगा। मैं आपको थोड़ा सा बाहर से दिखा देता हूँ। मेरा फार्म का ये व्यू है, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं मैंने फार्म पे एक गेट लगाया। दोस्त आपके बारे गेट के बारे में भी थोड़ा सा बता दूं, मेरा गेट का जो है सो चौबीस सौ रुपये खर्च आया है। तो आप ये उसमें प्लस नहीं है, उसमें थोड़ा सा आप उसमें भी प्लस करके देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरा फार्म का व्यू इस तरह है। दोस्त फार्म बनाने में दो साल हो गया, हमने अभी ऊपर रिपेयरिंग नहीं किया है। अभी इन साल देखते हैं बरसात में कैसा प्रॉब्लम होता है नहीं होता। अगले साल तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं था, इस बार यदि थोड़ा कम प्रॉब्लम होगा तो हम इसको जो है सो रहने देंगे, नहीं तो फिर इसका ऊपर से रिपेयर कर देंगे। और दोस्त मेरा दूसरा फार्म ये है जिसको हमने पूरी तरह से पक्का बनाया हुआ है। कभी हम आपको बताएंगे कि इस तरह फार्म बनाने में कितना खर्चा आता है और इसमें क्या-क्या सिस्टम है। तो दोस्त पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। दोस्त चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके हमारे वीडियो को शेयर करें।